नमस्कार, मैं हूं श्याम सुंदर, आप देख रहे हैं Janta Shakti News। आज हम कंडेला खाप में, जो कंडेला गांव है, खाप भी कम है इधर, कंडेला गांव भी है यू, उसमें हमारे साथ है दिनेश जी, जो चमार रेजिमेंट स्मारक बना है। एक बना है बीड़ फार्म हांसी के अंदर, एक बना है हाबड़ी। उसमें वो भी कह रहे हैं विश्व का पहले चमार रेजिमेंट स्मारक हाबड़ी वाले, और जो हांसी वाले हैं वो भी कह रहे हैं विश्व का पहला चमार रेजिमेंट स्मारक। उसमें दिनेश जी हैं जो उस कार्यकारिणी में है, इनसे पूछेंगे बा समाज के लिए पहले वो है या वो बनाया था, या वो हांसी वाला बीड़ फार्म वाला बनाया था या हाबड़ी वाला बनाया था। दिनेश जी राम।
नमस्कार श्याम सुंदर भाई, सबसे पहले तो यहाँ पहुँचने पे आपका हार्दिक धन्यवाद और आपके दर्शकों को मेरी तरफ से शुभकामनाएं।
जी। जी जी, जैसे जो विश्व का पहला चमार रेजिमेंट स्मारक बनया है, एक तो बनाया है जी या बीड़ फार्म वाला लगा लो आप या हाबड़ी वाला, तो है तो एक तो है, यानी कि जो बीड़ फार्म बनाया था पहले, जो नीम टेकी दी है तो हम हमारे को पता कि उसकी पहले नीम टेकी थी, जो हाबड़ी वाला है वो क्यों बना, उसका मैं तो ये पटम क्यों हुई?
देखो, ये तो समाज तय करेगा ना, मैं कह सकता हूँ ना आप ना और कोई, ये तो समाज तय करेगा पहला कौन सा है दूसरा कौन सा है।
हम्म, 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 जी।
मैं तो वो चीज़ें बता सकता हूँ जहाँ से शुरुआत हुई थी।
हम्म, हम्म,
अब वो आप बताएं, शुरू से बताऊं या कहीं बीच से बताऊं?
जी, ज़्यादा लंबी भी नहीं करना जी, शुरू से बताओ। जो शुरू से ऐसी खाप बनी थी, ऐसी खाप ने इसका बीड़ा उठाया था, तो फिर वो अलग अलग कुकर हुई।
देखिए, सबसे पहले ना तो बीड़ फार्म का नाम था ना और किसी गांव का।
हम्म, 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 ठीक है, हम्म,
सबसे पहले बात हुई थी सिरसल गांव की, और उससे भी पहले मैं आपको बता दूं, एक मीटिंग हुई थी करनाल में। उस मीटिंग में ये मामला ही ड्रॉप हो गया था
जी, चमार रेजिमेंट स्मारक बनाने का।
हाँ, दो मामले रखे गए थे, दो।
अच्छा जी।
एक तो चमार रेजिमेंट स्मारक बनाएंगे, तो वो मामला ड्रॉप हो गया था।
जी,
तो एक दूसरा मामला था, उसके ऊपर सबकी सहमति बनी थी।
जी।
उसके दो तीन दिन के बाद अचानक से फेसबुक लाइव के जरिए घोषणा की गई कि हम सिरसल गांव में चमार रेजिमेंट स्मारक बनाएंगे।
जी। जी। लाइव कौन आया जी?
वही जो एससी खाप के प्रधान हैं।
जी।
तो घोषणा कर दी। अब अगले दिन हुई कि उस गांव में जिससे ज़मीन की बात की थी उसने ज़मीन देने से मना कर दी।
जी।
उसके बाद सिंघाना गांव के अंदर
जी।
घोषणा की, तो सिंघाना गांव की जो अंबेडकर भवन की जो समिति है, अगले दिन उसने ज़मीन देने से, क्योंकि उनसे बात नहीं की गई थी, उन्होंने भी मना कर दी।
जी।
और वहाँ के वाल्मीकि समाज के एक भाई ने थाने में जाके एप्लीकेशन भी दे दी, जिससे हमारा तनाव बढ़ेगा।
जी। जी।
तो दो बार अलग अलग जगह कैंसिल होने के बाद अब यहाँ पे समझने की बात श्याम सुंदर भाई ये है कि कोई भी कंस्ट्रक्शन काम होता है ना, बिल्डिंग हो, स्मारक हो, सबसे पहले उसको तैयार किया जाता है, ज़मीन देखी जाती है, अपनी जेब का बजट देखा जाता है, उसमें जो मटेरियल लगेगा वो देखा जाता है, और जब बन के तैयार हो जाता है उसके बाद डेट रखी जाती है।
जी। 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 जी।
इन्होंने डायरेक्ट डेट रख दी एक अक्टूबर को हम उद्घाटन करेंगे, ना ज़मीन पास में ना पैसा पास में।
जी। जी आप जी। जी।
पैसे की बात आई तो ट्रस्ट के लोग देंगे।
जी।
अब ट्रस्ट का भी हमें नहीं पता, उस ट्रस्ट में ना मैं था ना राष्ट्रीय उपाध्यक्ष थे इनके जो मंजीत भाई, कोई भी नहीं था, ये खुद खुद थे।
जी। जी। जी।
हमें उससे भी कोई मतलब नहीं था, भी काम होना चाहिए क्योंकि समाज की बेइज्जती हो रही है।
जी।
तो जब दो बार इनकी ज़मीन कैंसिल हो गई तो बीड़ फार्म गांव में ज़मीन मैंने दिलवाई थी।
जी।
वहाँ पे मेरे छोटे भाई की शादी हुई है, तो उन्होंने कहते ही मेरे कहते ही ज़मीन दे दी।
जी।
लेकिन मैंने फिर भी ये बोला कि जब तक रेजुलेशन ना आ जाए तब तक आप घोषणा मत करना।
जी वो ज़मीन पैसे से दिलवाई या भाईचारे से समाज के लिए?
भाईचारे से फ्री ऑफ कॉस्ट।
अच्छा जो बीड़ फार्म वाले ने ज़मीन दी वो फ्री दी समाज को।
हाँ बिल्कुल फ्री है वो। हाँ जी, समाज के नाम करके, इनके ट्रस्ट के नाम करके दी थी।
जी।
तीस जुलाई को वहाँ पे नींव रखी गई।
जी।
आप भी शायद पहुँचे थे वहाँ पे।
जी।
तीस जुलाई को नींव रखी गई। अब देखिए, गांव का काम था ज़मीन देना, इनका काम था स्मारक बनाना, मेरा काम था समाज का होने के नाते ज़मीन दिलवाना, मैंने वो दिलवा दी।
जी। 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 जी।
आगे तो काम मेरा नहीं है।
जी।
फिर भी भाईचारे के तहत मेरे बहुत सारे दोस्तों ने उस ट्रस्ट में पैसा डोनेट किया।
जी।
जिसका पैसा आता गया, IT cell अध्यक्ष होने के नाते मैं सबका फेसबुक पे फोटो लगा के मैं डालता रहा।
जी। जी जिसने जितने पैसे डाले।
बीच हाँ, जिसने सौ रुपये भी डाले वो भी मैंने पोस्ट के ज़रिए डाले हैं।
जी। जी।
तो इन्होंने एक दो बार बोला कि आप सौ वाले पोस्ट मत डाला करो।
जी।
मैं कहा जी मैं तो पचास वाली भी डालूंगा, समाज का पैसा है।
जी। जी।
बोली समाज की बेइज्जती होती है इस तरह। मैं कहा बेइज्जती क्यों होती है? बेइज्जती तो तब हुई थी जब सिरसल में कैंसिल हुआ, जब सिंगाना में कैंसिल हुआ।
जी। जी।
अब ये भाई खुश होके अगर सौ रुपये दे रहे हैं तो बेइज्जती थोड़ी होगी, दो भाई मोटिवेट होंगे।
जी जी वो अपना योगदान तो दे रहा है जिस जैसा उसका भी होता है।
हाँ हाँ। तो तीस तारीख को नींव रखने के बाद ये चीज़ें चलती रही।
जी।
इस बीच में स्मारक का काम बंद हो गया।
जी।
अब मैंने पहले दिन एक बात बोली तीस तारीख को कि नींव भी भरी गई है, रेजुलेशन भी नाम हो गया, आप अपनी ट्रस्ट में मुझे रखो चाहे मत रखो, बीड़ फार्म गांव का एक आदमी पक्का रखो ताकि इन लोगों का विश्वास बना रहे।
जी। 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 जी।
हाँ कर दी, नहीं रखा, काम रुक गया। वो लोग मेरे पास फ़ोन कर रहे जी काम रुका हुआ है।
जी।
मैं इनको बोलूँ जी आप यहाँ पे एक प्रोफेशनल को लगाओ। देखो कोई भी स्मारक होता है या घर बनता है तो हम क्या करते हैं, या तो ठेका देते हैं या किसी को परमानेंट लगाते हैं, और उस आदमी को लगाते हैं जो परफेक्ट होता है, जिसे उस चीज़ की जानकारी हो।
जी। जी।
वहाँ जो मजदूर जो मिस्त्री लगे उन्हें स्मारक बनाने की कोई जानकारी नहीं थी।
जी।
इन्होंने क्या किया हुआ, पाँच सात दिन जींद की टीम काम करवा देगी, पाँच सात दिन रोहतक की।
जी।
तो वहाँ पे गए भी, लेकिन काम रुक गया।
जी।
कुछ हमारे साथी थे, सुखदेव मेहरा जी हैं, दस बारह दिन फ्री में वहाँ पे रुक के आए, मजदूरी करवाई।
जी।
रामेश्वर जी हैं, कारीगर हैं वो, उन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट काम किया।
जी।
लेकिन जब समाज पैसा दे रहा तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट क्यों करवा रहे हैं?
जी।
और फिर काम रुक गया रामेश्वर जी के आने के बाद। तो अब डेट फिक्स है, एक अक्टूबर को उद्घाटन करेंगे, स्मारक बनया नहीं,
डेट भी फिक्स होगी, पैसा भी नहीं है,
हाँ, पैसा भी नहीं है, काम रुका हुआ है।
जी।
तो वहाँ पे इस बात पे फिर 28 से 28 अगस्त की बात है 28 अगस्त से पहले 24 अगस्त को हमारी इस बात पे थोड़ी सी खिंचातानी होगी हाँ, तो वहाँ पे इन्होंने क्या किया, जितने व्हाट्सएप ग्रुप में मैं एडमिन था इन्होंने मुझे एडमिन से हटा दिया फेसबुक पेज से।
जी। दोबारा से। जी।
तो हटने के बाद मैंने भी ज़्यादा वो नहीं किया। अट्ठाईस को हमारी वहाँ एक मीटिंग हुई गांव के अंदर, सरपंच प्रतिनिधि थे और काफ़ी सारे लोग थे।
जी।
तो मैंने बोला जी छोड़ो, आपका मेरा क्या विवाद है, ये गांव वाले बैठे, इन्होंने ज़मीन देनी थी दे दी, आपका काम था स्मारक बनाना, क्यों रुक, रु, रुका हुआ है ये?
जी। जी। जी।
तो ये बोले जी हमारे पास पैसा नहीं है, ट्रस्ट के पास पैसा आएगा तो बनेगा।
जी।
तो वहाँ के लोगों ने कहा जी पैसा तो देखो समाज इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि आपकी ट्रस्ट में हमें कहीं ना कहीं ये दिखाई दे रहा है कि इसमें पारदर्शिता नहीं है, इसमें एक ही घर के लोग लग रहे हैं।
जी। जी।
या तो आप एक काम करो भाई, समाज से पैसा लेना, गांव से पैसा लेना है तो एक नई ट्रस्ट बना लो जिसके प्रधान हम आपको ही रखेंगे, लेकिन उसका महासचिव एक न्यूट्रल आदमी समाज पंचायत करके बना लेगा, और कोषाध्यक्ष क्योंकि स्मारक गाँव में बन रहा है तो इनका भी थोड़ा सकना रहे, इसलिए कोषाध्यक्ष साहब बीड़ फार्म गांव का रख लो।
जी। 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 जी।
तो इन्होंने सहमति कर दी। वहाँ पे सहमति ये बन गई कि दो तारीख को पंचायत रखेंगे और फैसला करेंगे।
जी।
अब वहाँ पे ये सहमति करके गए, दो तारीख से पहले इन्होंने मना कर दिया कि हम तो पंचायत में नहीं आएंगे।
वहाँ पर मान के गए और वो दोबारा
हाँ, जाने के बाद जाने के बाद सरपंच को फ़ोन करके मना कर दिया हाँ, हम नहीं आएंगे दो तारीख को, आप अपनी अलग बना लो ट्रस्ट।
तो हम पंचायत में नहीं आएंगे। जी।
तो इन्होंने तीस तारीख को करनाल में एक मीटिंग की अपने लोगों की, उसमें मंजीत भाई भी गए थे, उन्होंने समझाया भी भाई समाज का काम आपको चलना चाहिए, लेकिन ये दो को नहीं आए।
हम्म। जी।
मंजीत भाई इस्तीफा दे के वहाँ पे आए, हाँ मंजीत मोखरा।
मंजीत मोखरा।
तो वहाँ पे समाज के लोग जुड़े तीन सौ चार सौ, वो बोले भाई देखो किसी के आने से काम नहीं रुकता, यहाँ पे नींव रखी गई है तो स्मारक यहीं पे बनाओ, हम सब आपके साथ में हैं।
जी। जी।
वहाँ पे एक रेजुलेशन डाल के रजिस्टर पे सहमति बन गई, वे मंजीत भाई क्योंकि पद छोड़ के आए हैं, इनको आप अध्यक्ष बनाओ। तो गांव के कुछ लोग और बाहर वाले बोले, बोले जी देखो हमारे पास तो सबसे पहले दिनेश लेके आया था ये प्रपोजल, तो मुझे महासचिव बना दिया।
जी।
और कोषाध्यक्ष वो बोले जी गांव इकट्ठा होके फैसला कर लेगा। तो इस तरह से वहाँ पे ये सहमति बन गई। तभी इनका फ़ोन आया कि हम कल आ रही हैं।
जी दोबारा।
हाँ, तो तीन तारीख को ये गए, मैं भी चला गया। तीन तारीख को वहाँ पे इसने बोला जी मेरा बहुत बढ़िया काम कर रहा हूँ, देखो मेरे साथ इतने ये लोग इसीलिए तो हैं, पैंतीस चालीस लोग थे कि मैं बढ़िया काम कर रहा हूँ।
जी। जी किसने कहा ये?
उसी ने प्रधान ने,
प्रधान का नाम तो होगा जी।
आपको पता है ना ना ना, मैं अब उन आदमियों का नाम भी लेना पसंद नहीं करता अपने मुंह से।
जी फिर भी। जी।
तो वहाँ पे इसने अपनी पगड़ी उतार के रख दी पंचायत, हाँ पंचायत के अंदर।
अमित तंवर ने।
जी अगर मेरे ऊपर विश्वास नहीं है तो मैं तो पगड़ी रख रहा हूँ, अगर आप पे उठा के मेरे सर पे रखी जाती हो तो रख देना।
जी।
तो गांव के लोग बोले नहीं जी ऐसे मत करो, आप पगड़ी आप सर पे रखो, हमें आप पे विश्वास है, बस काम नहीं रुकना चाहिए।
जी।
आपके पास पैसा इकट्ठा नहीं होता, हम वो भी इकट्ठा करवाएंगे।
जी।
तो वहाँ पे उन्होंने पैसा भी इकट्ठा किया। तो मैंने वहाँ पे खड़े होके एक बात बोल दी कि जी देखो इस आदमी ने पहले तो ये बोला कि मैं सहमत हूँ नई ट्रस्ट पे, फिर इसने बोला मैं नहीं आऊँगा।
जी। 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 अच्छा ट्रस्ट पे वहां पर सहमत हो गए दोबारा अमित तंवर मना कर दिए।
अट्ठाईस को अट्ठाईस को सहमत थे, फिर मना कर दी, फिर बोला कि मैं बीड़ फार्म गांव में पैर ही नहीं रखूँगा, मैं जाऊँगा नहीं, और फिर वहाँ पे जाके पगड़ी रख रहा है।
जी।
तो मैं कहा जी देखो मेरा तो विश्वास है नहीं, और आगे आप कर रहे हो ना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप विश्वास कर लो, लेकिन अगर कल कोई आपके साथ या गांव के साथ गलत करता है तो मुझे कसूरवार मत ठहराना।
जी।
मैं ये बोल के आ गया। उसके बाद उसी दिन शाम को मेरे एक दोस्त ने इनकी ट्रस्ट में इक्यावन सौ रुपये भेज दिए।
जी।
तो मुझे लगा कि समाज को पता नहीं और मेरे दोस्त भेज रहे हैं, उसने फ़ोन करके बताया जी भेज दिए।
जी।
तो मैंने फेसबुक पे एक मैसेज लिख दिया कि मेरा कोई भी जानकार मेरे विश्वास पे इस ट्रस्ट में पैसे ना भेजे।
जी अपनी जिम्मेवारी पे डालें।
हाँ किसी को भेजना वैसे भेजे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये देख के ना भेजे कि दिनेश बैठा है।
जी।
तो मैसेज गया, इन्होंने मेरे ऊपर बल्कि उस पर केस भी करवाया हुआ है।
जी।
तो उसके बाद फिर मैं दूर रहा, तीन से लेके पंद्रह तक मैंने कोई वो नहीं किया। पंद्रह तारीख को ये गाँव में गए हैं, इन्होंने वहाँ पे पैसे मांगे जो बीड़ फार्म गाँव वालों ने इकट्ठा किए हुए थे। अब तब तक गाँव वालों को भी इनकी सच्चाई कुछ कुछ शायद समझ में आ गई थी, उन्होंने पैसे देने से मना कर दिया।
जी।
वो बोले जी हम तो कार्यक्रम पे लगा देंगे, खाने पे लगा देंगे कहीं पे भी, लेकिन आपके हाथ में नहीं देंगे।
जी।
आपने बोला था ज़मीन दो, हमने ज़मीन दे दी, अब आपका काम है स्मारक बनाओ।
जी।
तो ये वहाँ से ये बोल के गए जी ठीक है बीस तारीख को हम स्टैचू यहाँ पे आके रखवा देंगे।
लगा।
अब बीस को सुबह सुबह सोशल मीडिया पे इन्होंने एक पोस्ट डाली कि राजन नाम के किसी आदमी ने, जो बीड़ फार्म गांव से ही है, उसने पंचायत अधिकारी को एक शिकायत दी है, जी ये सरपंच अपनी मनमर्जी चला रहा है और इन्होंने अवैध तरीके से ये ज़मीन किसी ट्रस्ट को दे दी है और इससे हमारे गांव में आपसी खींचातानी होगी, ये विवाद होने के आसार हैं।
जी। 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 जी।
हालांकि वो शिकायत आज तक भी बीड़ फार्म गांव में नहीं पहुंची है, इनके पास पहुंच गई उसी दिन।
जी। जी।
तो इन्होंने शाम को लाइव आके घोषणा कर दी कि हम तो स्मारक बीड़ फार्म में नहीं बना के और किसी गांव में बनाएंगे।
जी।
तो
वो शिकायत फर्जी थी जी फिर?
देखो आज तक वो पहुंची ही नहीं है। उसके बाद एक तारीख को वहाँ पे कार्यक्रम भी हुआ है, अभी तीन मार्च को भी होने जा रहा है। उस कार्यक्रम में सौ पुलिस वाले खड़े थे प्रोटेक्शन के लिए, किसी ने आके आज तक ये नहीं बोला कि इस काम को स्टे लगाओ।
जी। रोकने का काम नहीं किया।
हाँ, किसी ने नहीं किया। इन्होंने क्या बात बोली कि वहाँ पे तो स्टे लग गया है। इन्होंने क्या किया, जिन जिन को आमंत्रित किया था उनको भी फ़ोन करके मैसेज करके ये बात बोली वहाँ स्टे लग गया, वहाँ पे मत जाना।
आपको कोई कागज़ भी नहीं दिखाया?
किसी को कुछ नहीं दिखाया। सरपंच फ़ोन कर रहा है, फ़ोन नहीं उठाए। फिर लाइव आके जब इसने घोषणा की शाम को कि हम तो हाबड़ी में बनाएंगे, तब सरपंच ने मैसेज किए कि आप मेरा फ़ोन नहीं उठा रहे।
जी।
तो ये लाइव के अंदर भी ये बात बोल रहा है, ये फ़ोन मैंने अपने पैसों से लिया है, मैं किसी के बाप का नौकर नहीं हूँ, जिसका मन करेगा उसका फ़ोन उठाऊंगा।
जी।
फ़ोन नहीं उठाए। तो अब गांव वालों का जो पैसा था, मतलब समाज का पैसा, वो इनके पास, स्टैचू जो उस समाज के पैसे से बनी थी वो इनके पास, अब ये तो वहाँ चले गए। तो तेईस तारीख को, तेईस सितंबर को समाज की एक पंचायत हुई, पाँच सौ छः सौ आदमी उसमें इकट्ठा हुए।
जी। जी।
उसमें फैसला लिया गया कि आप एक काम करो, बीस सदस्य इक्कीस सदस्य कार्यकारिणी बना के और इस काम को पूरा करो। समा हाँ, मतलब पूरे हरियाणा से अलग अलग संगठनों के लोग आए थे उसमें, बुद्धिजीवी।
बीड़ फार्म की उसमें। अच्छा।
और वहाँ पे कुछ लोग बोले जी एक काम करो, हाबड़ी भी जाके चले जाओ।
जी।
तो हम हाबड़ी गए। छः बजे पंचायत खत्म हुई, नौ बजे हम हाबड़ी गए हैं। वहाँ जो गुरु घर है, बड़ा ही शानदार गुरु घर है, वहाँ से घोषणा की गई बीड़ फार्म गांव की पंचायत आई है, भाई सभी गुरु घर में आ जाओ।
जी। जी।
ये दोनों भी पति पत्नी उस दिन वहीं पे थे। अगर ये सच्चे हो, हाँ हाँ, अगर ये सच्चे होते तो आते ना, ये ये गुरु घर में नहीं आए।
अमित तंवर व सोनिया तंवर। जी।
कुछ और लोग आए जो झगड़ा करने की उसमें थे। हमने बीड़ फार्म गांव वालों, वो हाबड़ी गांव वालों को हमने हाथ जोड़ के, खुद मैंने ये बात कही थी जी आप इन्हें बोलो कि ये पैसा और स्टैचू बीड़ फार्म गांव के लिए बना है, ये तो आप वहाँ पे भेजो, और अगर आपको हाबड़ी में ही बनवाना है ना, अलग कोई तिथि रख के आप बनाओ, हम भी जी आपका सहयोग करेंगे, हम बीड़ फार्म गांव से भी दिलवाएंगे, हम कंडेला से भी दिलवाएंगे, हर जगह से पैसा दिलवाएंगे, चाहे हर गांव में स्मारक बने, क्या दिक्कत है।
जी। जी।
तो वहाँ पे गांव वाले बोले, बोला जी गांव ने तो ज़मीन दी नहीं, इन्होंने पर्सनल खरीदी है।
जी।
और हम हाँ, उस गुरु घर में जितने भी थे बोले जी इन्होंने खुद खरीदी और हम इसमें कुछ नहीं कर सकते।
हाबड़ी वाले ने बोला। जी।
तो हमारा जो कहना था वो हम कह के वहाँ से आ गए। उसके बाद फिर समाज के लोग जुड़े। देखिए समाज का सहयोग था, उस सात दिन के अंदर स्टैचू भी बना हमारा।
वहाँ पर हाबड़ी में कोई सहमति नहीं हुई भाई एक ही जगह रखेंगे या नहीं?
नहीं नहीं, कोई सहमति नहीं हुई, क्योंकि वो भी क्या करें, इन्होंने वो हाबड़ी में भी किसी से नहीं पूछा कि हम यहाँ पे बना रहे हैं। ज़मीन खरीदी, घोषणा कर दी। तो हाबड़ी वाले जहाँ तक मेरे सुनने में आया उस कार्यक्रम में गए भी नहीं, वरना इतना बड़ा समाज है हाबड़ी में हमारा।
जी।
तो बीड़ फार्म गांव में पंद्रह से बीस हज़ार लोग भी इकट्ठा हुए, आप भी थे, आपने देखा ही था वो समाज का सहयोग क्या था।
जी। देखा था। जी, बहुत अच्छा था।
हाँ, तो ये सारी बातें रही। अब मेरे हिसाब से समाज तय करेगा, या आप जैसे बुद्धिजीवी जो भाई हैं जो हर एक्टिविटी में वहाँ से जुड़े हुए हैं, तो समाज डिसाइड करेगा पहला कौन है। ना तो मैं ये बात कहने वाला होता। हाँ, मैं इतना ज़रूर लिखता हूँ क्योंकि हमने जब नींव रखी ना तो बीड़ फार्म गाँव में रखी थी। पहली जो घोषणा हुई थी वो बीड़ फार्म गांव की हुई थी, तो मेरे लिए तो पहला वही है।
जी।
अब समाज अपने आप डिसाइड कर लेगा पहला कौन सा है, दूसरा कौन सा है।
जो स्टैचू वहाँ रखना था वो वहाँ रखा था।
हाँ जी, हाँ जी।
वो पैसे समाज के हैं,
वो पैसा सारा समाज का है।
उनकी तो जमीन जमीन
वो ज़मीन भी मेरे हिसाब से उस समाज के पैसे से ही खरीदी गई है, क्योंकि पैसा तो वहाँ के लिए इकट्ठा हुआ था ना। अब आप एक बात देखिए, अगर उनके पास ज़मीन खरीदने के इतने पैसे होते तो पहले क्यों गांव कभी सिंगाना बात कर रहे थे, कभी सिरसल, कभी बीड़ फार्म में मांग रहे थे, भाई पहले अपनी पर्सनल खरीद लेते अगर पैसा था तो। अब बीड़ फार्म गांव में अगर ज़मीन दी है तो उन्होंने उस गांव का क्या मान सम्मान रखा, ये आप सोचिए। या अगर कोई मान लीजिए विवाद था, जब वो तीन तारीख को पंचायत लेके जा सकते थे तो बाद में क्यों नहीं गए?
उनके जी। जी।
बीड़ फार्म गांव में इकट्ठा करते सबको, उस गांव में कोई कमी तो निकाल के दिखा दो कि उस गांव वालों ने हमारे साथ ये धोखा किया। वो एप्लीकेशन किसी ने लगाई है तो सबसे पहले वो सरपंच को भेजते ना।
हाँ, बीड़ फार्म में वहीं पर आती वो जहाँ पर स्मारक बनना था।
हम्म, के सर अगर इनके पास भी आ गई थी तो ये सरपंच को भेजते, जी सरपंच साहब ये एप्लीकेशन आपके गांव के आदमी ने लगाई है।
जी। हाँ।
सरपंच साहब पंचायत करते, समाज को बुलाते, उस आदमी का पता करते। राजन नाम का पूरे गांव में कोई आदमी ही नहीं है।
पूरे गाँव में उसमें कोई आदमी नहीं है। तरीका तो यही बनता है ना।
जी।
अगर इनके पास एप्लीकेशन आई है शिकायत की तो ये सरपंच से बात करके वहाँ पे बातचीत करते, पंचायत होती, रास्ता निकलता। अब कमाल देखिए, बीस को एप्लीकेशन डाली, शाम को इन्होंने हाबड़ी की घोषणा कर दी, एक ही दिन में ज़मीन खरीद ली। आप भी समझदार हो, ज़मीन एक दिन में तो नहीं खरीदी जाती।
यानी कि पहले से खरीदी हुई थी वो।
देखो आप खुद देखो, ये तो रजिस्ट्री होने में, ज़मीन का बयान ना करने में, लेने में समय तो लगता है।
लगता है।
आप कभी निकलना प्लाट लेने के लिए सुबह से शाम तक आप खरीद ही नहीं सकते।
नहीं, अगर खरीद लेंगे तो रजिस्ट्री नहीं होगी।
हाँ, सुबह सुबह एप्लीकेशन लगती है, सरपंच से बात तक नहीं होती, सरपंच इनके पास फ़ोन कर रहा है, फ़ोन नहीं उठा रहे, और शाम को घोषणा कर रहे हैं कि हम तो हाबड़ी में बना रहे हैं। तो आप खुद जोल देखिए।
यानी कि कहें जो समाज ने पहले तय करा था वो वहाँ पर बीड़ फार्म के अंदर है।
हम्म। देखिए पूरा समाज ही तो था, एक को भी अच्छा था।
हाँ, एक तारीख को भी अच्छा था।
मेरे हिसाब से हमारे समाज के जितने सोशल एक्टिविस्ट हैं वो सब वहाँ पे पहुँचे हुए थे सब।
तो अभी जो प्रोग्राम रखा है वो पूरे समाज ने रखा है कि
देखिए रखा है वो तय करके ट्रस्ट ने और गांव वालों ने, गांव वाले भी थे, ट्रस्ट भी थी।
जी।
और जैसा कि आपने अगर आज देखा हो तो गांव वाले आसी के अंदर निकल के प्रचार पे भी गए हुए हैं सब मिल के, और हम तो कर ही रहे हैं। और हमने एक काम और किया है ये, क्योंकि देखिए हमारे तीन ओकेजन इकट्ठे हैं, संत शिरोमणि गुरु रविदास जी की जयंती, चमार रेजिमेंट का स्थापना दिवस।
जी।
अच्छा, इसके बीच में मैं आपको एक और बात बता देता हूँ। हमने एक मार्च को रखा था ये कार्यक्रम, क्योंकि एक मार्च को चमार रेजिमेंट का स्थापना दिवस है।
जी।
एक मार्च को मंजीत भाई अपनी लाइव के माध्यम से घोषणा कर रहे थे, पाँच से सात मिनट हो गई थी।
जी।
उसी दौरान व्हाट्सएप ग्रुप में एक मार्च के सेम डेट के इन्होंने पोस्टर डाल दिए।
हाबड़ी भी।
हाँ, तो लाइव कटते ही वो देखे मैंने, मैं उन्हें शेयर कर रहा था लाइव वीडियो को, तो लाइव कटते ही मैंने मंजीत से बात की, मैं मंजीत ये तो वही बात होगी जब पहले लोग बोल रहे थे एक अक्टूबर को यहाँ पे भी है और वहाँ पे भी है, समाज कहाँ कहाँ जाएगा।
हाँ, समाज कहाँ जाए, समाज तो उसको भी चाहता है, उसको भी, यानी कि समाज तो सबको बराबर चाहता है, लेकिन वो समाज जाए कहाँ, हाबड़ी जाए या बीड़ फार्म जाए।
तो हमने फिर सावधानी बरतते हुए मखा एक काम करते हैं, वो टकराव नहीं करना।
जी।
अभी तक हमारे इनविटेशन डिजाइन हुए, छपे नहीं है, तो हमने तीन मार्च को कर दिया।
जी। यानी कि एक को आपने कैंसिल करके तीन को रख दिया।
हाँ, हमने तीन को कर दिया ताकि वो टकराव ना हो दोबारा। तो अब उसके साथ में मान्यवर काशीराम की जयंती है, तो तीनों को मिला के हमने नमन समारोह रखा है। और इसमें हमने, क्योंकि समाज की जयंती है, हमने मुख्य अतिथि जो रखे हैं वो हमारे समाज के धर्मगुरु होंगे।
क्योंकि गुरुजी के बारे में तो वही बता सकते हैं सबसे ज़्यादा। अब चमार रेजिमेंट के बारे में कौन बता सकते हैं, या तो उससे जुड़े परिवार।
जी।
एक जीवित योद्धा हैं दादा संतराम जी, वो आ रहे हैं, उनसे चमार रेजिमेंट से जुड़े बहुत सारे परिवार आएंगे, वो मुख्य अतिथि हैं।
जी।
चमार रेजिमेंट पे पहली पीएचडी करने वाले सतनाम सिंह जी, वो मुख्य अतिथि हैं, और मान्यवर काशीराम के परिवार के लोग हाँ, ये हमारे मुख्य अतिथि होंगे।
जी। वहाँ पर शामिल होंगे।
उसके बाद जितने भी पॉलिटिशियन हैं ना, वो हमारे वशिष्ठ और अति वशिष्ठ अतिथि होंगे। हमने किसी भी राजनेता को मुख्य अतिथि नहीं रखा है, क्योंकि मुख्य हमारे वो हैं
जो उससे रिलेटेड।
हाँ हाँ हाँ। और उससे अलग समाज के बहुत सारे संगठन हैं, उन सबको हमने इनवाइट किया है। इसमें पिछले कार्यक्रम में जो हमारे साथ थे या जो जल्दबाजी में हम निमंत्रण नहीं दे, देने पाए थे, उनको भी हमने इनवाइट किया है।
जी। अभी कोई जीवित योद्धा आपने बताया, वो जीवित योद्धा है अपने समाज के जब चमार रेजिमेंट में थे?
हाँ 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 बिल्कुल हैं।
अच्छा, वो आएंगे वहाँ पर?
हाँ, वैसे अभी लगभग तीन जीवित योद्धा हैं, दो और हैं, वो नहीं आ पाएंगे किसी कारणवश, और मैं यहाँ पे उनके नाम भी नहीं बताना चाहूँगा।
जी।
लेकिन एक जो दादा संतराम जी हैं, वो अब की बार आ रहे हैं, उन्होंने गाड़ी भी बुक करवा ली है, वो पहले दिन हमारे पास आ जाएंगे। 105 साल की उम्र उनकी उम्र है।
अच्छा।
हाँ, तो पहले दिन उनको हमने बुला लिया है। वो पिछली बार भी यहीं पे आने थे, लेकिन चलो किसी कारणवश किसी बहकावे में अब की बार उन्हें भी पता है तो वो भी आ रहे हैं। और आपके जितने दर्शक हैं, आप तो हैं ही सादर आमंत्रित, आपके सारे दर्शकों को भी मैं इस नमन समारोह के लिए आमंत्रित करता हूं। आप सब भी ज़रूर आएँ, सब मिलके वहाँ पे एक नमन जो समारोह है उसमें श्रद्धांजलि देंगे अपने पूर्वजों को। अच्छा, इसके साथ में हमने एक चीज़ और भी की थी। एक अक्टूबर के कार्यक्रम में है ना, कुछ परिवारों के मन में एक टीस थी जो कोहिमा में शहीद हो गए थे।
जी। जी।
तो उनमें एक ने मुझे बताया, जी हम तो इतने अब आगे हैं कि हम अपने पूर्वजों जहाँ पे वो शहीद हुए थे वहाँ पे हम नमन भी नहीं करके आ पाए आज तक।
जी।
तो हमने फैसला किया कि ये तो इतनी दूर नहीं जा सकते, नमन तो मिट्टी को ही करना है ना, तो क्यों ना हम उस मिट्टी को यहाँ पे ले आए।
जी। जी।
तो हमारी टीम कोहिमा गई थी और वहाँ से मिट्टी लेके आई थी, और वहाँ पे मिट्टी ला के हमने एक त्रिवेणी स्थापित की है इन समा हमारे जो शहीद थे उनके नाम पे, ताकि जब तक वो त्रिवेणी जिंदा रहे उनकी यादें जिंदा रहें।
जी। उनकी याद दे रहे हैं।
तो मैं चाहूँगा कि आप सब वहाँ पे आके अपने पूर्वजों को नमन करें और इस कार्यक्रम को बड़ा ही शानदार बनाएं।
जी जी, यानी कि जो हांसी के अंदर है सबसे पहले बीड़ फार्म की नींव तो वहीं पर रखी गई थी, उसकी चमार रेजिमेंट स्मारक की बीड़ फार्म के अंदर।
हाँ जी, उसके तो आप भी गवाह हैं, उसके तो हाँ, उसके तो आप भी गवाह हैं।
जी।
जी देखिए, जो चमार रेजिमेंट स्मारक था, जो हांसी के अंदर बीड़ फार्म भी बना हुआ है और जो हाबड़ी के अंदर भी बना हुआ है, तो इन्होंने बताया कि पहले तय उसकी नींव उसी की रखी गई थी, उसके बाद में उसकी रखेगी। आपकी क्या राय है और आप क्या चाहते हो, हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। जो पहले हाबड़ी वाली थी वो हाबड़ी वाली से अभी टीम से अभी तक हम मिले नहीं है, वाली टीम से हमें अभी तक मिले नहीं है। जो जो बीड़ फार्म वाली टीम है हम उससे दिनेश जी से मिल लिए, जो इसके बाद हम हाबड़ी वाली टीम से मिलने की कोशिश करेंगे और उसकी भी जानकारी हम आपको दिखाना चाहेंगे तो क्यों ऐसा हुआ और समाज पर इस पर के कितना असर पड़ रहा है। अगर एक जगह होता तो कितना अच्छा होता, सभी समाज के लोग एक जगह नमन करते। आज कुछ समाज के लोग हाबड़ी जा रहे हैं, कुछ समाज के लोग बीड़ फार्म को मान रहे हैं। तो ये अगर एक सम, जगह समाज होता तो बहुत अच्छा होता। आप कमेंट बॉक्स में इसके बारे में लिखकर ज़रूर बताना और हमारे और आपकी राय ज़रूर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।